तो 750 ml की जो पानी की भरी हुई बोतल है वो भी 3M के Double side tape से छोटे से टुकड़े में चिपक गई है। तो वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो दोस्तों जो Double side tape है वो बहुत सारी कंपनियाँ बनाती है, लेकिन 3M company जो है वो बहुत ही अच्छी कंपनी है और पूरी दुनिया में इसका मार्केटिंग है, पूरी दुनिया में इसका प्रोडक्ट चलता है और बहुत सारी कंट्रीज़ में इस ये 3M company है। तो आप यूरोप में जाओगे तो आप उधर भी, अमेरिका में जाओगे तो उधर भी आपको 3M का प्रोडक्ट मिलने को मिलेगा। कोई भी कंट्री में जाओ 3M का प्रोडक्ट आपको मिलने को मिलेगा। तो ये इसका जो प्रोडक्ट है वो भरोसेमंद प्रोडक्ट है। तो ये 3M का Double side tape है, जिसे नॉर्मली car car में यूज़ किया जाता है और हाउस डेकोरिंग में यूज़ किया जाता है। तो इसका ग्लू है वो जो बहुत अच्छा होता है, मतलब दो टाइप का 3M का tape आता है, एक सिंगल नॉर्मल और ये अच्छा वाला। तो ये अच्छा ग्लू वाला है जो car में स्पॉइलर में लगाने के लिए ज़्यादा यूज़ किया जाता है। तो ये मेरी गाड़ी का स्पॉइलर है, इसे लगाने के लिए मैं मैंने इसको मंगवाया है। तो ये मेरी गाड़ी का ब्लैक कलर का स्पॉइलर है, इसे मैंने लगाने के लिए मैंने इसको flipkart से मंगवाया है और ये इसकी प्राइस मेरे को पड़ी है टू हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपीज़ में। अब ये जो 3M का जो tape है ये ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है ये आप कैसे जानें? तो यहाँ पे इसका जो स्टिकर दिया हुआ है, यहाँ पे भी 3M का ये स्टिकर में आपको 3M लिखा हुआ मिलेगा और ये स्टिकर आपको निकालना पड़ेगा। अभी ये जो पैकिंग का जो प्लास्टिक है वहाँ पे आपको यहाँ पे 3M का अच्छा सा प्ला, प्लास्टिक में लिखा दिया और यहाँ पे car का सिंबल है, नॉर्मली car में ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और यहाँ पे सब दिया हुआ है कि car में इसको कहाँ कहाँ पे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, स्पॉइलर में, डैशबोर्ड में, नेम प्लेट में, लोगो में, डोर विज़र में, क्रोम गार्निश मिरर में, रॉकर मॉडलिंग में और बहुत सारा दिया हुआ है कि कहाँ कहाँ से। तो ये बारकोड से आप पता कर सकते हैं कि ये ओरिजिनल है कि डुप्लीकेट है। तो नॉर्मली पैकिंग से ही पता चल जाता है कि ये ओरिजिनल है। तो ये इसका प्राइस है वो टू हंड्रेड सिक्सटी थ्री रुपीज़ है। और यहाँ पे भी लिखा हुआ है और ये कहाँ से कहाँ इस, इसका मैन्युफैक्चरिंग हुआ है, कर्नाटका में इसका मैन्युफैक्चरिंग हुआ है। तो चलिए दोस्तों मैं इसको ओपन करके मैं दिखाता हूँ।
ये है अपना double side tape. और यहाँ पे देखिए अंदर लिखा हुआ है Scotch, Scotch brand tape, 3M made in India यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसकी जो विड्थ है वो मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी विड्थ है एक इंच, मतलब 25 एम एम इसकी विड्थ है, एक इंच की इसकी विड्थ है, ये देखिए यहाँ पे, और 25 एम एम। और इसकी लेंथ तो अंदर डिटेल में दी हुई होगी। और ये जो ग्लू है इसके अंदर बहुत ही अच्छा, मतलब मेरे को तो बहुत ही अच्छा ग्लू लग रहा है। गम इसका बहुत अच्छा है और क्वालिटी, tape की क्वालिटी पकड़ने से ही पता चल जाती है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी है। तो अभी मैं एक छोटा सा टुकड़ा काट के मैं अपना एसी का जो रिमोट है वो मैं आपको हैंग करके मैं दिखाता हूँ। तो कैंची से मैं इसको काट देता हूँ। ये देखिए कैंची भी मेरी यहाँ पे चिपक गई, उतना ही उसका ग्लू का ताकत है। तो मैंने इतना टुकड़ा अभी काट दिया है। अभी मैं मेरा एसी का रिमोट आपको हैंग करके मैं दिखाता हूँ। अभी दोस्तों ये मेरा पैनासोनिक का एसी का रिमोट है और ये इसका जो हैंगिंग करने वाला जो इसके साथ आता है बॉडी वो है। अभी मैं इस, इसको मैं दीवार में होल करके मैं लगाना नहीं चाहता हूँ क्योंकि दीवार में पेंट बहुत अच्छा किया हुआ है। तो अभी मैं इसका पीछे 3m tape लगाऊंगा यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने 3m का tape निकाल लगा दिया। अभी मैं इसको जो दूसरा साइड है वो मैं इसको निकालता हूँ यहाँ से। तो ग्लू बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही स्ट्रॉन्ग इसका ग्लू है, लेकिन इसको अपना फिंगर इसमें नहीं टच होना चाहिए, नहीं तो फिर इसका ग्लू का क्वालिटी चला जाएगा। तो मैं यहाँ पे इसको फिक्स कर देता हूँ। अभी ये एसी का रिमोट फिक्स हो गया, ये देखिए। तो दोस्तों इसको हिलाने से भी हिलता भी नहीं है, देखिए बहुत ही ताकत लगाना पड़ता है इसको हिलाने के लिए, और खींच खींचने से भी ये निकलता भी नहीं है। पीछे का पट्टी हिल रहा है लेकिन जो tape का जो ग्लू है, tape का कोई असर भी नहीं हो रहा है। तो बहुत ही स्ट्रॉन्ग tape है। अभी ये मैंने इस रिमोट को इस पर बिठा दिया। तो दोस्तों अभी ये जो पानी बोतल है वो 750 एम एल की है। देखिए 750 एम एल की जो पानी की बोतल है पूरी भरी हुई है और यहाँ पे मैंने 3m का थोड़ा सा tape का टुकड़ा लगा दिया है। तो अभी मैं इतना भारी भरकम चीज़ आपको छोटे छोटे से 3m के टुकड़े में हैंगिंग करके मैं आपको दिखाता हूँ।
तो मैं ये tape को निकाल देता हूँ और इसको दीवार पे आपको मैं लगा के दिखाता हूँ। तो अभी ये जो 750 फिफ्टी एमएल की जो वाटर बॉटल है वो मैं आपको हैंगिंग करके मैं दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, पूरी भरी हुई पानी से भरी हुई बोतल भी थोड़े से 3M के टुकड़े में ये चिपक गई। ये देखिए, साढ़े सात सौ एम एल की ये बोतल है। तो दोस्तों वीडियो को इधर ही एंड करता हूँ। मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर देने का।